दोस्तो अगर आपने अभी तक App2Use YouTube चैनल को सब्सकाइब नहीं किया तो इस लाल कलर के सब्सकाइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सकाइब करें और उसके साथ इस घंती को भी दबाईए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप देख पाएं Hello दोस्तो, App2Use YouTube चैनल पर आप सबका स्वागत है दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप लोग को एक good news देने वाला हूँ दरसल दोस्तो जो लोग Samsung के smartphone यूज़ कर रहे है और अगर कोई future में Samsung का smartphone खरीदने के बारे में सोच रहा है तो दोस्तो ये news आप लोग के लिए अच्छा हो सकता है Actually दोस्तो, Samsung अपने update policy में changes करने वाला है तो दोस्तो आप लोग ये सोच रहे कि हमें क्या lab होगा इस से तो दोस्तो Samsung की जो update policy था, वो 2 साल का था अब Samsung उसे बढ़ा के 3 साल करने वाला है मतलब 3 साल तक Samsung के phones में आपको update मिलेगा मतलब हर phone में एक major OS update आना आपसे confirm है और flagship और upper mid-range phones में 3 OS update मिल सकता है तो दोस्तो ये अभी officially confirm नहीं हुआ है लेकिन दोस्तो ऐसा होने वाला है Samsung अब अपने सभी phones को priority देने वाला है जो कि एक अच्छी बात है दोस्तो 2018 में Samsung इस news को officially announce कर सकता है तो दोस्तो future में देखते है इस नए update policy के अंदर कौन-कौन से phones आते है और कौन-कौन से phones को update भी मिलता है तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को like कर दीजिए share भी कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ और हमारी इस channel को subscribe कीजिए ऐसे useful information future में पाने के लिए Thank you so much for watching